हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बेहतर होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में एक बार फिर से हम Maths के ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। Average के क्वेश्चन आपके यानी औसत के क्वेश्चन जो तीन से चार मिनट में लगते हैं दोस्तों। कई स्टूडेंट जो है, कई मेरे भाई बहन तीन से चार मिनट टाइम खराब करते हैं। ऐसे क्वेश्चन को दोस्तों फटाफट दो से तीन सेकंड में सॉल्व करने का तरीका देखेंगे। तो देखेंगे दोस्तों Average के कौन-कौन से क्वेश्चन आपके बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, ट्रेंड होते हैं। बढ़ेंगे दोस्तों आपका यूपी टेट के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साथ ही सुपर टेट में भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन दोस्तों पहला है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन कह रहा है सात ग्यारह पंद्रह एक्स चौदह इक्कीस पच्चीस का औसत अगर दोस्तों Average फिफ्टीन है यानी पंद्रह है तो एक्स का मान आपको बताना है। अब ऐसा क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों और बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो देखिएगा कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों। क्या है आपका औसत, एक तो जान लीजिए औसत होता क्या है। औसत दोस्तों होता है आपका पदों का योग, ठीक है, जितने भी पद हैं उनका योग कर दीजिए और जितने भी पद जितने बार दिए गए यानी नंबर ऑफ टर्म, तो कितने बार दिए गए ये काउंट करके उससे डिवाइड कर देंगे किसको, योग को, आपका औसत निकल आएगा। ठीक है, पदों का योग बटे पदों की संख्या, इस चीज को बस याद रखिएगा और औसत आपका पूरा सॉल्व हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन को कैसे दोस्तों सॉल्व करेंगे। सात ग्यारह पंद्रह एक्स चौदह इक्कीस और पच्चीस का औसत आपको पंद्रह दिया गया है, तो औसत मैंने कहा औसत बराबर क्या होता है, पदों का योग। तो औसत दोस्तों पंद्रह पहले से दिया गया, लिख लेंगे। पदों का योग करेंगे यानी सात प्लस ग्यारह प्लस पंद्रह प्लस आपका एक्स और प्लस आपका चौदह और प्लस करेंगे इक्कीस और प्लस आपका पच्चीस। ठीक है, इतना कर लिया। बटा में क्या करना है, कितनी बार दिया गया है ये देखना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार दिया गया है, सेवन टाइम। ठीक है, नंबर ऑफ टर्म जो हैं दोस्तों वो कितने हैं, सात हैं। अब देखिएगा ये पंद्रह तो इधर जाएगा क्योंकि इधर दोस्तों बटे में है और इधर जाएगा तो गुणे में हो जाएगा, तो पंद्रह गुणे सात हो जाएगा। इधर देखिए x को छोड़ करके, x को छोड़ करके बाकी सबको क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। तो सात ग्यारह पंद्रह चौदह इक्कीस और पच्चीस दोस्तों जोड़ेंगे तो आपका आएगा तिरानवे यानी नाइन्टी थ्री और x आपका प्लस में रहेगा। ठीक है, इतना कर लेंगे। पंद्रह सती दोस्तों होता है एक सौ पाँच और ये तिरानवे जो इधर है बर-, आपके बराबर के इधर है, वो जब दूसरी तरफ यानी इस साइड आएगा तो माइनस का हो जाएगा दोस्तों, माइनस तिरानवे बराबर उधर आपको x की वैल्यू ही निकालनी है ना, x का मान, तो x को अपनी जगह पर रखेंगे। एक सौ पाँच से दोस्तों तिरानवे माइनस करेंगे तो कितना आएगा आपका बारह आ जाएगा और औसत आपका कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जिन दोस्तों को समझ में नहीं आया एक बार और देख लेंगे दोस्तों, मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आपको अच्छी तरीके से समझ में चीजें आ जाएं।
दोस्तों क्या है, औसत होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो औसत दोस्तों पंद्रह है ना, औसत यहाँ पे आपको दिया गया है। आप पदों का योग कर लेंगे तो सात प्लस आप ग्यारह करेंगे, प्लस पंद्रह करेंगे, प्लस एक्स करेंगे, फिर चौदह करेंगे, प्लस इक्कीस करेंगे और प्लस पच्चीस करेंगे, ठीक है। अब कितनी बार ये पद दिए गए हैं, कितने पद हैं टोटल, आपके पास सात पद हैं, काउंट कर लीजिए सेवन इलेवन करके आप काउंट करेंगे, ठीक है। इसको छोड़ देंगे क्योंकि ये औसत दिया है, इधर के काउंट करेंगे सात आएंगे। ये सात इधर गुणा दोस्तों करेगा, पंद्रह सती एक सौ पाँच होता है और इधर का जोड़ आपका तिरानवे आ जाएगा, प्लस आप ये x थोड़ी जुड़ जाएगा, x आपका रहेगा, ठीक है। ये 93 इधर आएगा तो इसका चिन्ह बदल जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो 105 से तिरानवे घटाइए और फटाफट आंसर लाइए, 12 आपका हो जाएगा। 105 से जब तिरानवे घटाएंगे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे, शानदार क्वेश्चन, काफी बार ट्रेंड हुआ है दोस्तों क्वेश्चन, और फटाफट तरीके से सॉल्व करेंगे। चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा, क्योंकि आपकी क्लास होती है नौ बजे शानदार तरीके से दोस्तों। सीटेट की भी क्लासेस मैं आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि सीटेट आपका जुलाई में होना प्रस्तावित है, निर्धारित है, ठीक है। तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, ए बी सी का औसत नौ है, ठीक है, बी तथा सी का औसत दस है, तब ए का मान कितना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन दोस्तों और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन मेरी दृष्टि से। क्या है मेरी दृष्टि से, अब आपकी दृष्टि से देखिएगा। ए बी सी तीन संख्याएं हैं ना, इनका औसत कितना है नौ। मैंने कहा औसत बराबर क्या होता है, पदों का योग, यानी ये आपके ए बी सी पद दिए गए हैं, तो A plus B plus C कर लीजिए, बटा कितने हैं, तीन है ना, तो तीन नीचे लिख लीजिए, ठीक है, ये तीन नीचे लिख लिया। अब दोस्तों ये तीन इधर जाएगा तो गुणा हो जाएगा, क्योंकि इधर आपका बटे में, तो नौ तिया सत्ताईस, ये क्या हो गया दोस्तों, या फिर इसको हम इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं, कैसे, A plus B plus C बराबर सत्ताईस, तो इस तरीके से हम लिख लेंगे, ठीक है। अब दोस्तों इधर बढ़ेंगे, देखेंगे बी और सी का औसत क्वेश्चन में कह रहा है दस है, ठीक है, बी और सी का, तो बी प्लस सी कर लीजिए, पदों का योग कर लीजिए, बी और सी दो पद हैं तो दो से भाग कर दीजिए, औसत कितना है दस है, ठीक है, दस औसत है। ये दो दोस्तों उधर जाएगा तो क्या होगा, दस के साथ गुणा करेगा, इतना तो आप सब जानते हैं, गुणा करेगा तो दस दूनी बीस हो जाएगा, ठीक है, बी प्लस सी बीस हो गया। इधर देखिए A plus B plus C बराबर सत्ताईस है, तो इस बी प्लस सी की जगह हम ये आपका ट्वेंटी रख सकते हैं ना, बीस रख सकते हैं, क्योंकि बी प्लस सी का मान बीस है, ठीक है। तो A plus B plus C की जगह दोस्तों बीस रख दिया बराबर सत्ताईस। अब ये बीस इधर से उठेगा और इस साइड जाएगा तो माइनस का बीस हो जाएगा, और यहां से तो हमने हटा ही दिया, उधर भेज दिया, माइनस का हो गया। ए बराबर सत्ताईस से दोस्तों बीस गया, सात आया, ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिन दोस्तों को नहीं समझ में आया है एक बार देख लेंगे दोस्तों। पदों का योग, औसत क्या होता है, पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो पहले औसत आपका 9 दिया गया है, पदों का योग क्या हो जाएगा, A plus B plus C हो जाएगा। कितने पद हो गए, तीन हो गए। अब ये तीन इधर बटा में उधर जाएगा, गुणा करेगा तो A plus B plus C कितना दोस्तों हो जाएगा, A plus B plus C हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, ठीक है। इधर बी प्लस सी आपका औसत दस दिया गया है तो बी प्लस सी करिए, और कितनी संख्याएं हैं यानी पद कितने हैं, दो हैं, तो दो से भाग कीजिए और औसत को इधर लिखिए। इधर दो दोस्तों बटे में हो उधर जाएगा गुणे में हो जाएगा, यानी गुणा करेगा तो बी प्लस सी कितना हो जाएगा, बी प्लस सी दस दूनी बीस हो जाएगा। इस बी प्लस सी की जगह दोस्तों हम बस बीस रख देंगे और बीस रखते ही हम क्या करेंगे, ए प्लस बीस बराबर सत्ताईस और ये बीस उधर जाके घट जाएगा, ठीक है। यहाँ से हटा दीजिए क्योंकि उधर भेज दिया, ए बराबर सत्ताईस से बीस गया आपका सात बच जाएगा और Average कितना आ जाए, ए का मान कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, चार क्रमागत संख्याओं का औसत जो है दोस्तों वो पंद्रह है। चार क्रमागत संख्याएं हैं उनका औसत पंद्रह, सम संख्याएं हैं ये भी देख लीजिएगा, तदनुसार उसमें दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। अब यहां से कॉन्सेप्ट को समझिएगा, चार क्रमागत सम संख्याएं हैं, अगर मैं x मानूं तो अगली सम संख्या दो जोड़ने से दोस्तों मिलती है, ठीक है। पहली अगर मैंने x मानी है तो अगली संख्या सम संख्या जो है x plus two से मिलेगी। एज फॉर एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, जैसे हमने दो मान ली पहली सम संख्या, तो इसमें दो ही तो जोड़ेंगे तभी तो आपका चार मिलेगा ना, और दो में जब हम चार जोड़ेंगे तब अगली मिलेगी आपकी सम संख्या, दो में छः जोड़ेंगे तो हमें अगली मिलेगी। भाई ये तो हो नहीं सकता, दो में एक जोड़ो तो तीन, तीन तो आपका विषम है, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को समझे, अगर मैंने पहली दो मानी है सम संख्या तो अगली सम संख्या निकालने के लिए दोस्तों दो जोड़ना होगा, फिर चार जोड़ना होगा, अगली सम संख्या मिलेगी। भाई चार के बाद सम संख्या अगली कौन सी, छः, छः के बाद अगली सम संख्या आठ होती है। तो दोस्तों इस तरीके से करेंगे, ठीक है। इतना सा कॉन्सेप्ट बस मुझे आपको समझाना था। अब क्या करेंगे दोस्तों, मान लीजिए x है एक संख्या, तो अगली संख्या सम संख्या कौन सी हो जाएगी, x plus two, उसकी अगली x plus four और उसकी अगली दोस्तों x plus six हो जाएगी, ठीक है, x plus six हो गई। अब उनमें क्या कह रहा है, तदनुसार उनमें दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या। अब देखिए औसत निकालना है अभी आपको, औसत पंद्रह है तो औसत बराबर पदों का योग यानी x plus x plus two, इन सबको आपस में क्या करेंगे दोस्तों, जोड़ देंगे। क्या करेंगे, जोड़ देंगे दोस्तों x plus छः। अब बटा में देखिए कितने टर्म है, एक दो तीन चार, चार पद है ना, तो चार से भाग करिए। अब ये चार इधर जाके दोस्तों गुणा करेगा तो पंद्रह चौक हो जाएगा साठ, और x कितने बार है, एक दो तीन चार बार x है तो चार एक्स हो गया, चार बार x जुड़ेगा चार एक्स हो जाएगा। और इधर नंबर क्या हुए, दो चार छः, छः बारह आपके हो गए, ठीक है, चार एक्स प्लस बारह।
अब यहाँ से देखिएगा अंक अंक की साइड जाएंगे तो इधर जाएगा आपका बारह। साठ से दोस्तों बारह घटाएंगे, साठ से बारह घटाइए और इधर क्या बचा आपका चार एक्स बचा। साठ से बारह दोस्तों घटाएंगे तो आपका अड़तालीस बचेगा ना, और अड़तालीस बराबर चार एक्स, चार से काटेंगे अड़तालीस को बारह आपका हो जाएगा। तो x बराबर, x बराबर क्या दोस्तों आपका x बराबर यहाँ पे लिखेंगे x बराबर बारह आया। तो सबसे छोटी सम संख्या कौन सी थी, बारह थी। अगली सम संख्या दोस्तों यहाँ देखिए, अगली सम संख्या बारह दो चौदह हो जाएगी, उसकी अगली सम संख्या बारह चार सोलह हो जाएगी और उसकी अगली संख्या बारह छः अट्ठारह हो जाएगी। और क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या, पहले नंबर की सबसे बड़ी संख्या अट्ठारह है, दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या सोलह हो जाएगी। ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगर सबसे बड़ी संख्या पूछे तो आपकी अट्ठारह, दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या सोलह, तीसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या चौदह और दोस्तों सबसे छोटी संख्या कौन सी है आपकी x बराबर बारह आया था। ठीक है, इतना सा कॉन्सेप्ट था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने भरपूर दोस्तों को कोशिश की है आपको क्वेश्चंस को समझाने की। अगला वीडियो आपको कल एक बार फिर से मिलेगा रात नौ बजे। दोस्तों धुआंधार क्वेश्चंस के साथ बने रहिए, तैयारी करते रहिए। मिलते हैं दोस्तों कल एक बार फिर से। जय हिंद, वंदे मातरम।